आज मैं लेके आई हूँ Arbi Fry की रेसिपी खास आपके लिए, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहें और हमारे चैनल को भी अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
Audio Jungle.
अरबी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है छोटी छोटी अरबी और मैंने इसे कर लिया है बॉयल।
Audio Jungle.
इस डिश को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है अरबी और मैंने यहाँ पे बॉयल अरबी का यूज़ किया है और मैं इनको हल्के हाथों से दबा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि मैं अरबी को किस तरह से दबा रही हूँ। अगर आपने बड़ी अरबी ली है तो आप उसको बीच में से कट भी कर सकते हैं और उसके छोटे-छोटे पीसेस कर सकते हैं। इस तरह से आपको दबा लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ऑयल। मैंने यहाँ पे सरसों का ऑयल लिया है। ऑयल को हम कर लेंगे अच्छे से गर्म। ऑयल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम यहाँ पे कुछ मसाले डाल रहे हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे डाली है मेथी, मेथी दाना। अगर आप मेथी दाना खाते हैं तो आप यूज़ करिए, नहीं खाते हैं तो आप केवल जीरा भी डाल सकते हैं। फिर इसके बाद मैंने डाली है हरी मिर्च और अदरक और लहसुन, जो कि मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था। और एक मैंने लिया है यहाँ पे मीडियम साइज़ का प्याज। फिर इसको कर लेंगे हम अच्छे से भून लेंगे। मेथी कुछ लोग खाते भी हैं और कुछ लोग नहीं भी खाते हैं। मुझे अरबी में मेथी बहुत पसंद आता है, इसलिए मैं इसमें मेथी डाल रही हूँ। और आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, बिना, बिना मेथी का बना सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है 1 टेबलस्पून हल्दी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, मिर्च यानी कि 1/4 टीस्पून, और मैंने 1 चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है और हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे गरम मसाला पाउडर डाला है। जो लोग बिना, प्याज लहसुन का खाना चाहते हैं तो बिना प्याज लहसुन का भी इस तरह से बना सकते हैं। इसको अच्छे से, इसके मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और झटपट से बन जाती है। इसे आप पराठे के साथ, पूड़ी के साथ खाएं। यहाँ पे मैंने आधा कप के करीब इसमें पानी लिया है और मैंने यहाँ पे पानी इसमें डाल दिया है, जिससे कि हमारी ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाएगी, गाढ़ी हो जाएगी। देखिए आप, इसको हमने धीमी आंच पे हम इसे अच्छे से उबाल आने तक पका लेंगे।
इसको अच्छे से हम चलाते रहेंगे बीच बीच में। अरबी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, पराठा पूड़ी के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मेरा मन था तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ये वीडियो शेयर किया जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है इस रेसिपी का तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग हाफ़ टेबल स्पून नमक। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और कुछ लोग होते हैं जो अरबी को मतलब घुइया को अच्छे से कट कर लेते हैं, केवल कट करके ही डालते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे घुइया को दबा के डाला है। घुइया के छोटे छोटे पीसेस को यहाँ पे मैंने छोटी ही अरबी का यूज़ किया था, इसलिए अगर आप बड़े कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कट करके उसे अच्छे से दबा के फिर फ्राई करें। देखिए मैं इसमें ग्रेवी में हल्की सी ग्रेवी गाढ़ी हो गई थी तो मैंने यहाँ पे अरबी को मैं डाल रही हूँ। इस तरह से डालें। अगर आपको मेरी ये प्रोसेस अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। मैंने यहाँ पे सारी घुइयों को डाल दिया है और मैं इसको अच्छे से पलट के सेक ले रही हूँ, भून ले रही हूँ। देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है। ऐसे करके चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप पका लेंगे इसको, अच्छे से चला लेंगे, कुर करारा करारा भून लेंगे। अरबी तो सभी की फेवरेट होती है, तो अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को नए सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। देखिए करारी करारी हमारी अरबी पूरी तरह से पक चुकी है। मैं इसमें धनिया पत्ती ऐड कर रही हूँ, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। देखिए अब मैं करती हूँ इसको फाइनली सर्व। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आए तो उन्हें लाइक करें और हमारी प्लेलिस्ट पे एक बार ज़रूर जाएं। अरबी रेडी है पराठा और पूड़ी के साथ खाने के लिए। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।